चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं नारियल मसाला मिर्च। ये मिर्च खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। खाने का मज़ा दुगना करने वाली ये मिर्च कैसे बनाई जाती है, आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए देर किस बात की हम इसे बनाते हैं। तो मैं हूँ रीना बिरादार और आप देख रहे हो Ghar ka khana. और घर के खाने में मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। इस मिर्च को देख के ही मुंह में पानी आने लगा है, इतनी टेस्टी और मज़ेदार बनके ये रेडी हो जाती है। तो इसे बनाने के लिए मैंने इस टाइप की भावनगरी मिर्च होती है ना, वो वाली मिर्च यहाँ पे यूज़ की है। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती, इसे साफ पानी से धोकर अच्छे से पोंछ ले। इसके बाद में इसके अंदर से इस तरह से नाइफ़ की मदद से कट मार ले। इसके अंदर बीज होते हैं, किसी में कम तो किसी में ज़्यादा। अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे आप निकाल कर फेंक सकते हो, अगर आपको पसंद है तो ऐसे भी रख सकते हो, अच्छे लगते हैं खाने में। अब सारे मिर्च को मैंने कट कर लिया है। यहाँ पे लिया है थोड़ा आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नारियल का बुरादा। तो ये नारियल का बुरादा मैंने घर पे ही बनाया है, मिक्सर जार में सूखा नारियल डालकर। इसके बाद में तीन से चार चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है भुनी हुई मूंगफली का पाउडर। थोड़ी सी डाल देते हैं हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल देते हैं धनिया पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल दें, अगर आपको हरी मिर्च पसंद है तो वो भी आप डाल सकते हो। अब इसके बाद में एक टीस्पून डाल दिया है मैंने यहाँ पे भुना जीरा पाउडर। इसके बाद में डाल दिया है लहसुन। तो लहसुन के पाँच छः कलियाँ मैंने यहाँ पे कूट कर डाल दी है। अब डाल दिया है हरा धनिया। ये दो चीज़ें तो बिल्कुल भी स्किप ना करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आ जाता है हरा हरा धनिया और लहसुन की वजह से। अब डाल देते हैं टेस्ट के अनुसार नमक और इन सारी चीज़ों को कर लेते हैं मिक्स। जब ये सूखा है तभी थोड़ा सा मिक्स करके इसके अंदर डाल दे थोड़ा सा तेल। तो एक चम्मच तेल इसके अंदर डाल दे और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब थोड़ा सा एक चम्मच हम इसके अंदर डाल देते हैं पानी और इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। पानी की वजह से ये अच्छे से गीला हो जाएगा और भरने के लिए आसानी हो जाएगी। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे भर लेते हैं इस मिर्च के अंदर। तो मिर्च के अंदर अच्छे से दबा दबा कर भर ले ये सारा मसाला। ये सारा स्टफिंग अगर भर के आपने अच्छे से दबा दबा के भरा ना तो खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। ज़्यादा तीखा तो हमने बनाया नहीं है तो बच्चे भी आराम से इसे एंजॉय कर सकते हैं। वैसे देखा जाए तो ये मिर्च भी बिल्कुल तीखी नहीं होती तो बच्चे आराम से खा सकते हैं। तो इसे दबा दबा कर इस तरह से चारों मिर्च को मैंने भर लिया है। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तब तक आप एक काम करिएगा, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दे। तो चारों मिर्च को मैंने अच्छे से भर दिया है। अब तवे के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं और ऑयल के अंदर एक एक करके मिर्च रख देंगे ताकि इसे फ्राई होने में अच्छे से मदद मिल जाए। इसे डीप फ्राई हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, तो थोड़ा सा ही ऑयल लगेगा, बस एक चम्मच के ऊपर ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसे ढकेंगे और पकने देते हैं। बीच बीच में इसकी लीड हटा दे और इसे अलट पुलट करके अच्छे से पका लें। बहुत अच्छे से ये पक जाएंगे तीन से चार मिनट के अंदर। जो मसाले की साइड है पकाने के टाइम में याद रखें, ज़्यादा देर हमें उसे नहीं पकाना होता, नहीं तो मसाले पूरी तरह से नीचे निकल जाएंगे। एक दो मिनट के अंदर अंदर उसे पलट लें। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है, बहुत अच्छे से ये पक चुकी है। तो इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ये मिर्च खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे आप लंच के टाइम में या तो किसी भी स्नैक्स के साथ में, डिनर में, टिफ़िन में कहीं पे भी खा सकते हो, चाहे तो ऐसे भी खा सकते हो। इतनी टेस्टी बन के ये रेडी हो जाती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। अगला जो रेसिपी है वो आप क्या देखना चाहते हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें, ताकि वही रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। तो मिलते हैं ऐसे ही नई नई और मज़ेदार recipes के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।